स्वागत है आपका मारे चैनल नेक्स्ट नाइन नियोज में और मैं हूँ आपके साथ आर्दी जहां देखो वहां सिर्फ और सिर्फ क्रोना वाइरस के ही चर्चे हो रहे हैं क्रोना वाइरस से कैसे बचा जाए क्रोना वाइरस के लक्षणों की क्या पहचान है जहां चीन के वहां से शुरू हुआ था क्रोना वाइरस तो अब तो सबसे अच्छा विकल्प ये बचता है कि इस वाइरस से खुद को बचा लिया जाए ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है अब इस क्रोना वाइरस को लेकर लोगों के बीच में अववाय भी बहुत फ्याल रही है हर चीज को क्रोना वाइरस से रिलेट कर दिया जा रहा है ये नहीं करना वो नहीं करना लेकिद अगर ध्यान दिया जाए तो काफी चीज़े ऐसे हैं जने आप कर सकते हैं तो आज हम आपसे अपनी इस रिपोर्ट में क्रोना वाइरस की कुछ चंद लक्षणों के बारे में बात करेंगे और कैसे आप इन इस क्रोना वाइरस से बच सकते हैं इस बारे में आपको कई उपाय और कई सुझाव भी देंगे चलिए फिर नज़र डालते हैं हमारी स्पेशल रिपोर्ट पर आज की ये रिपोर्ट आप सभी के लिए बहुत ही ज्यादा खास होने वाली है क्योंकि आज हम आपसे बात कर रहे हैं क्रोना वाइरस को लेका एक ऐसा वाइरस जुसने चीन सहित पूरी दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है और दुनिया ही नहीं बलकी ये वाइरस अब भारत में भी तस्तक दे चुका है दिल्ली और तेलंगाना में इसके कई मामले सामने आ चुके हैं जी हाँ आपको बता दें यहाँ पर कि इटली से आए एक पर्यटक के एक दल के क्रोना वाइरस से संक्रमित होने के बाद भारत में भी क्रोना वाइरस के कई मामलों की पुष्टी की गई है भारत में अब तक 29 से 30 मामलों की पुष्टी की गई है और धीरे धीरे ये इस्तर बढ़ता जा रहा है बढ़ते वाइरस से जरूरी है खुद को बचाए रखने की जी हाँ आपको बता दें अब वाइरस को लेकर दिल्ली एंसियार में रहने वाले लोगों के बीच अलग ही बेचैनी देखने को मिल रही है अगर आपको एक रिपोट के अनुसार बताएं तो दिल्ली एंसियार में मेडिकल स्टोर से मास्क और सैनिटाइजर की कमी हो गई है क्योंकि लोग तेजी से इन्हें खरीदने के लिए दौड रहे हैं वही आज हम आपको क्रोना वाइरस के कुछ ऐसे लक्षण बताने जा रहे हैं जिसे आपको पहचानना बहुत ही ज्यादा जरूरी है सबसे पहले आपसे बात करते हैं लक्षण के बारे में फिर आपसे बात करेंगे उपाए के बारे में जी हाँ, क्रोना वाइरस यानि की कोवाइड-19 में सबसे पहले बुखार होता है उसके बाद सूखी खासी होगी और फिर एक हफ़ती के बाद सांस लेने में परिशानी होने लगेगी इलक्षणों का हमेशा मतलब ये नहीं है कि आपको क्रोना वाइरस का इंफिक्शन है क्रोना वाइरस के गंभीर मामलों में निमोनिया, गले में खराश, नाग से पानी बहना, सांस लेने में बहुत ही ज्यादा तकलीफ होना, किड्नी फेल होना और यहां तक कि इस वाइरस से लोगों की अब जान जा रही है उम्र दराज लोग और जिन लोगों को पहले से ही कोई बिमारी है जैसे कि अस्तमा, मधुमै, दिल की बिमारी, उनके मामले में क्रोना वाइरस का खत्रा और भी ज्यादा गंभीर हो जाता है इसलिए जरूरी है कि इससे बचा जाए और इससे खुद को सुरक्षित रखा जाए जी हां, बता दें आपको कि क्रोना वाइरस से मिलते जुलते वाइरस, खासी और छीक से गिरने वाली बूंदों के जरिये फैल रहे है अपने हाथ अच्छी तरह से धोए, खासते और छीकते वक्त, अपना मूँ ढकले, हाथ साफ नहीं हो तो आखो, नाक और मूँ को हमेशा छूने से आपको बचना है वहीं आपको ये भी बता दे कि कैसे आप क्रोना के इंफेक्शन को फैलने से रौक सकते हैं अगर आप इंफेक्शन इलाके से आए हैं या किसी संक्रिमित व्यक्ति के संपर्क में रहे हैं तो आपको अकेले रहने की सलाह दी जाती है आप घर पर रहें ओफेस, स्कूल और सार्वजनिक जगाहों पर ना जाएं सार्वजनिक वाहन जैसे बस, ट्रेन, आटो या टेक्सी की यात्रा भी ना करें ना ही घर में महमान बुलाएं, घर का सामान किसी और से मंगवाएं अगर आप और भी लोगों के साथ रहते हैं, तो ये खत्रा और भी ज्यादा बढ़ जाता है चली, अब आपको ये बताते हैं कि क्रोना वाइरस से बचाव के लिए लोग आजकल मास्क लगाते हुए नजर आ रहे हैं तो पहले आपको ये बताते हैं कि आखिरकार मास्क पहनना किसे चाहिए? विशिशग्यों की अनुसार ये कहा गया है कि अगर आप स्वस्थ हैं तो आपको मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है. अगर आप किसी क्रोना वाइरस से संक्रमित विक्ती की देख भाल कर रहे हैं तो आपको मास्क पहनना बहुत ज़ादा ज़रूरी है जिन लोगों को बुखार, कफ या खासी, सांस लेने में तकलीफ की शिकायत हैं उन लोगों को भी मास्क पहनना चाहिए और फॉरण नहीं लगाना है आपको, अगर हाथ लग जाए तो तुरंथ हाथ आपको धो लेने हैं मास्क को ऐसे आप पहनना चाहिए कि आपकी नाक, मुह और थोड़ी का हिस्सा उससे ढखा रहे मास्क को उतारते वक्त भी मास्क की लास्टिक या फीता पकड़ कर निकाले, मास्क को आपको छूना नहीं है और इस बात का ध्यान रखे कि आपको हमेशा मास्क को रोज बदलना होगा तो देखा अपने हमने आपको अपने इस रिपोर्ट में क्रोना वाइरस के लक्षन, उससे बच्चाव, साथ ही साथ किन लोगों को मास्क पहनना है और मास्क किस तरह से पहनना है, इन बातों के बारे में बड़े ही विस्तार से बताया है अब अफवाहों में ना फसे और क्रोना वाइरस पर ध्यान दे और इसके लक्षन जैसे ही आपको दिखे वैसे ही नस्ती की अस्पताल में सरूर जाए और खास कर सर्दी जुखाम खासी बुखार को लेकर बिलकुल भी लापरवाही ना बढ़ते फलाल आज के लिए बस अतना ही इसी तरह की और खबरों के ले बने रहे हमारे साथ और देखते रहे नेक्स्ट नाइन नियूस को